हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? आई होप आप घर पे अच्छे से होंगे। तो मेरे प्यारे बच्चों, जैसे कि आपको पता है हमारा चैप्टर 8 चल रहा है, that is most important chapter trigonometry. और बड़े ही मस्त तरीके से मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, सीक्वेंस वाइज मैं आपको टॉपिक करवा रहा हूँ, सीक्वेंस वाइज सारी एक्सरसाइज हमारी चल रही है। इससे पहले हम एक्सरसाइज 8.1 को डिटेल में पढ़ चुके हैं, इसमें क्या कॉन्सेप्ट है सारी चीज़ें सीख चुके हैं। 8.2 we have done, 8.3 we have done, ये च-, तीनों एक्सरसाइज हमारी हो गई हैं। तो अभी हमारी जो नेक्स्ट एक्सरसाइज है दैट इज 8.4। 8.4 एक्सरसाइज में ही बच्चों को थोड़ा प्रॉब्लम रहता है। आपने देख लिया यार, ये तीनों एक्सरसाइज बहुत सिंपल है। 8.4 में प्रॉब्लम ये रहता है कि आपको कुछ ट्रिग्नोमेट्री के फॉर्मूले याद करने पड़ते हैं, जिनको आप बोलते हो Trigonometric Identities. अब कुछ बच्चों से ये याद नहीं होती, फिर उससे रिलेटेड कुछ और आइडेंटिटीज बन जाती हैं, कुछ और फॉर्मूले बन जाते हैं, तो आप फिर थोड़े से कंफ्यूज हो जाते हैं। बच्चे कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। आज के लेक्चर में एक तो मैं Trigonometric Identities का तीनों का प्रूफ करवा दूंगा। You have 3 fundamental identities, तीनों का मैं प्रूफ बता दूंगा। उन तीनों आइडेंटिटीज से कुछ नए फॉर्मूले कैसे बनते हैं वो सब सिखा दूंगा। तो आज के लेक्चर में जितने भी फॉर्मूले बनेंगे उनके नोट्स बना लो, वही फॉर्मूले आपने क्लास 10th में अप्लाई करने हैं। और कुछ ऐसे फॉर्मूले भी मैं आपको बताने वाला हूँ, कई बार वो बच्चे उसको देख भी नहीं पाते उस आइडेंटिटी को इस नज़रिए से कि हाँ यार इससे ये चीज़ भी बन सकती थी। तो ये सारी चीज़ें मैं आज आपसे डिस्कस करने वाला हूँ। लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी लेक्चर पे आपकी एक्सरसाइज 8.4 है। तो आज के लेक्चर में हम मेनली आइडेंटिटीज को डिस्कस करेंगे, उनका प्रूफ करेंगे, राइट। उससे पहले मैं एक छोटी सी चीज़ आपको बताऊं, यार मैंने कहीं पर लिख दिया ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो आप मुझे फटाक से बता देते हो सर ए प्लस बी का होल स्क्वायर ये होता है, A square plus B square plus two A B, ये तो सबको याद है। इसी तरह से बच्चे ट्रिग्नोमेट्री की आइडेंटिटी, यहाँ मैंने ए और बी लिखा हुआ है, तो जो मैं आपको बताने वाला हूँ वहाँ ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज होंगी, sine cos tan cot sec cosec, जो भी छह रेशियोज होती हैं। वो आइडेंटिटीज क्या है अभी मैं आपको बताता हूं, लेकिन उन आइडेंटिटी से कुछ नए फॉर्मूले बनाए जाते हैं, बच्चा उसमें कंफ्यूज हो जाता है कि सर ये नया फॉर्मूला कैसे बन रहा है। मेरे बच्चे ध्यान से सुनो, मैंने लिखा ए प्लस बी का होल स्क्वायर इज दिस, तो मैं यहां से एक फॉर्मूला और बना सकता हूं ना, ये एक आपके सिंगल फॉर्मूला हो गया, ठीक है। एक फॉर्मूला मैं यहां से और बना सकता हूं, कैसे? A square plus B square की अगर मैं बोलूं तो यार वैल्यू बताओ, what is A square plus B square. ऐसा आपने 9th Class में भी देखा होगा, A square plus B square, X square plus Y square की कुछ आप वैल्यू निकालते हो। तो A square plus B square को मैं अगर बोलूं बताइए क्या है, तो भाई टू ए बी को मैंने ट्रांसफर कर देना है दूसरी तरफ, तो क्या हो गया ए प्लस बी का whole square minus two A B, तो ये सेकंड फॉर्मूला हो गया। बेसिकली फॉर्मूला एक ही है, चीजें ट्रांसफर की जा रही हैं, ये वाली टर्म उधर वो वाली टर्म उधर, वैसे ट्रांसफर करके कुछ नई चीजों के एडजस्टमेंट की जा रही है। तो A square plus B square का ये सेकंड एक्सप्रेशन आ गया।
ठीक है, इसी तरह से Trigonometric Identities आप तीन ही सीखते हो, लेकिन उसी में ट्रांसफर करके इधर उधर कुछ और फॉर्मूले लगा के कुछ नए फॉर्मूले बन जाते हैं। तो सारी चीजें मैं आज आपको डिटेल में बताने वाला हूं। ओके डियर, चलिए शुरुआत करते हैं, ध्यान से देखना। देखो my dear students, number one जो आपकी आइडेंटिटी है वो साइन और कॉस रेशो से रिलेटेड है, साइन कॉस उसमें इन्वॉल्व है। ठीक है, टोटल सिक्स रेशोज हैं, दो दो का पेयर बना हुआ है। देखिए here I am writing sine square theta plus cos square theta equal to one. इनका जो प्रूफ है वो तो विद इन सेकंड्स में आपको करवा दूंगा, विद इन सेकंड्स आप इनका प्रूफ कर सकते हैं सर ये वन कैसे हो जाता है। बट पहले इसका आप नेचर अंडरस्टैंड करें कि ये आइडेंटिटी बोल क्या रही है। Sine square theta plus cos square theta equal to one and theta is what? क्या थीटा आप वैसे भी कुछ भी ले सकते हो? आपके सिलेबस में है जीरो डिग्री से लेकर नाइंटी डिग्री, तो क्या आप कोई भी थीटा ले सकते हैं जीरो डिग्री टू नाइंटी डिग्री के बीच में? जीरो डिग्री नाइंटी डिग्री भी क्या ले सकते हैं? बिल्कुल, इस आइडेंटिटी के लिए आप थीटा कुछ भी ले सकते हैं, जीरो डिग्री भी ले सकते हैं, नाइंटी डिग्री भी ले सकते हैं और इसके जो बीच के एंगल्स है वो भी ले सकते हैं, आपका ये आइडेंटिटी वैलिड रहेगा। तो here I am writing like this. ठीक है, तो इस आइडेंटिटी के लिए कंडीशन याद रखनी है, क्योंकि ये वाला भी एमसीक्यू बन सकता है कि इस आइडेंटिटी के लिए थीटा की कंडीशन बताओ। तो थीटा की कंडीशन है it should be less than equal to 90 और it should be greater than equal to zero, यानी जीरो और 90 भी हो सकता है। बट सेकंड आइडेंटिटी मैं यहां लिख रहा हूं, ध्यान से समझना। सेकंड आइडेंटिटी मेरे पास है sec square theta minus tan square theta and it is also equal to one. यहां बीच में प्लस है पहले में, दूसरे में माइनस है। क्या यहां पर मैं थीटा कुछ भी ले सकता हूं? नो, यहां पर ध्यान रखना है, थीटा आप वैसे ही कुछ भी नहीं ले सकते। यहां पे थीटा आप 90 नहीं ले सकते। सेकंड आइडेंटिटी में theta you can not take negative. क्यों? क्योंकि थीटा अगर आप 90 लेते हो तो साइन 90 डिग्री का क्या वैल्यू होता है? सॉरी, tan 90 degree, tan 90 degree का क्या वैल्यू होता है? tan 90 तो नॉट डिफाइंड होता है, इसलिए आप थीटा 90 नहीं ले सकते। ये कंडीशंस आपको बहुत, बहुत इंपॉर्टेंट है याद करना, नहीं तो भाई एमसीक्यू आएगा ना इस पे तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगी। तो इट इज लाइक दिस, इसको ऐसे लिखना है कि इस सेकंड आइडेंटिटी के लिए जो आपका थीटा है ये 90 नहीं होना चाहिए, इससे लेस होना चाहिए। लेस में 89 डिग्री हो गया, 80 डिग्री हो गया, कुछ भी हो सकता है, बट 90 डिग्री नहीं ले सकते। हाँ, 0 डिग्री ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। 0 डिग्री पे दोनों डिफाइंड है, वन आंसर दे देंगे। ठीक है, चलिए नंबर थ्री हमारे पास आइडेंटिटी है cosec square theta minus cot square theta, ये भी वन होता है। अब इसमें भी आपको ये सोचना है जीरो और 90 डिग्री के बीच के क्या सभी एंगल्स ले सकते हैं, क्या मैं जीरो डिग्री ले सकता हूं, क्या मैं 90 डिग्री ले सकता हूं, ये सोचना है। यहां पर आपको पता है यार कॉट 90 डिग्री डिफाइंड है कि नॉट डिफाइंड है? सर डिफाइंड है, कॉट 90 डिफाइंड है क्योंकि वो tan 90 का रेसिप्रोकल है वो जीरो होता है। फिर आप जीरो डिग्री के लिए सोचो, क्या कॉट जीरो डिफाइंड होता है? Cot zero degree, what I am saying, cot zero degree क्या ये डिफाइंड होता है? क्या कोई वैल्यू देता है? नो, नॉट डिफाइंड है। tan, tan zero का रेसिप्रोकल है ना ये, tan zero कितना होता है? जीरो, तो कॉट जीरो कितना हो गया? One by zero, that is not defined. तो ये जो थर्ड वाली आइडेंटिटी है इसमें आप थीटा जीरो डिग्री नहीं ले सकते। ओके डियर, तो यहां पर कंडीशन आपकी बनेगी zero less than theta and it is less than equal to ninety. 90 degree आप इसमें ले सकते हो, 90 डिग्री पे ये दोनों डिफाइंड हैं और आपका आंसर वन ये बना देंगे। तो this condition for third identity याद रखिएगा, and this condition for second identity and this condition for first identity. ये आपके NCERT में कंडीशंस लिखी हुई हैं। अब क्योंकि आपको पेपर एमसीक्यू बेस्ड आ रहा है तो ये कंडीशन पे एक एमसीक्यू बन सकता है, तो भाई इसलिए कंडीशंस को याद कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये आपकी तीन आइडेंटिटीज या आपके तीन फॉर्मूले, इनका थोड़ा सा हम नेचर समझ लेते हैं। फर्स्ट वाली आइडेंटिटी मैं पकड़ता हूं, जैसे मैं लिख रहा हूं sine square theta plus cos square theta equal to one. इसका ये मतलब हो गया यार साइन और कॉस इन दोनों का स्क्वायर करो और दोनों को प्लस कर दो, आंसर हमेशा वन आता है, प्रोवाइडेड कि थीटा आपका सेम होना चाहिए, सेम थीटा रखना है। एग्जाम्पल से समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं थीटा पर्टिकुलर कोई एंगल बना लेते हैं, let it be thirty degree. 30 degree के लिए इसको वेरीफाई करते हैं, तो मैंने लिया लेफ्ट साइड, मैं लिया left side sine square theta plus cos square theta, इसमें मैंने डाल दिया 30 डिग्री, ठीक है बेटा, 30 डिग्री डाल दिया। इसको वेरीफाई करते हैं, क्या ये वन आएगा? साइन 30 डिग्री का वैल्यू बताओ, साइन 30 डिग्री का value sir one by two, cos thirty, यहाँ थर्टी, कॉस 30 डिग्री का वैल्यू बताओ sir root three by two, simplify करो sir one by four, sir it is three by four, sir four LCM one plus three, sir four by four equal to one. Yes, 30 degree के लिए ट्रू है। इसी तरह से थीटा आप कुछ भी लो, जीरो डिग्री लो, 90 डिग्री लो, उसके बीच के एंगल्स लो जो आपके सारे सिलेबस में है, आप कुछ भी वैल्यू डाल दो, इसका आंसर वन ही आएगा। तो आपने याद रखना है साइन रेशो कॉस रेशो दोनों का अगर हम स्क्वायर करें और उनको प्लस करें, थीटा सेम रखना होता है, आंसर हमेशा वन आता है। तो एक फॉर्मूला, एक फॉर्मूला है बस, इस फॉर्मूले को याद रखना आप। प्रूफ अभी बताएंगे आपको, विद इन सेकंड प्रूफ हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं उसमें। ऐसा ही बाकी आइडेंटिटीज के लिए भी आप देख सकते हैं, थीटा आप कुछ भी डाल सकते हैं, ठीक है। कंडीशंस मैंने बता दी, कुछ भी बोले तो सेकंड में 90 नहीं डालना और थर्ड में 0 डिग्री नहीं डालना, नॉट डिफाइंड हो जाएंगी चीजें, ठीक है, वन नहीं आएगा। तो ये था आपका एक छोटा सा आइडेंटिटी से मैंने वेरिफिकेशन बताया। अब मैं तीनों आइडेंटिटीज का प्रूफ आपको विद इन सेकंड्स करवाने वाला हूँ, विद इन सेकंड्स तीनों आइडेंटिटीज आप ये आपके सामने होनी चाहिए, ठीक है। यहाँ पर तीनों का प्रूफ मैं एक साथ ही आपको करवाने वाला हूँ। आपको इन तीनों के प्रूफ के लिए एक राइट एंगल ट्राइंगल बनानी है जिसमें कोई थीटा आप कंसीडर कर लेंगे आपका अक्यूट एंगल।
So let this is right angle triangle and here is theta and it is A B C triangle. Okay dear, first वाली जो आइडेंटिटी है हमारी sine square theta plus cos square theta, देखो इसको प्रूफ कर रहा हूं मैं विद इन सेकेंड्स। ये किसके इक्वल होता है बेटा? वन के इक्वल। हम इसका लेफ्ट साइड लेंगे, हम इसका लेफ्ट साइड लेंगे, sine square theta plus cos square theta ले लिया लेफ्ट साइड। साइन थीटा का जो डेफिनेशन होता है, जो आपको फर्स्ट लेक्चर में मैंने बताया था, बस वो डेफिनेशन लगा दो इस राइट ट्राइंगल के लिए, इस थीटा के रिस्पेक्ट में। तो ढूंढो राइट ट्राइंगल में परपेंडिकुलर कौन हो गया, थीटा के अपोजिट साइड कौन होगी, सर ए बी। डिवाइड में कौन है, हाइपोटेन्यूज that is A C, तो इसका स्क्वायर लिखना पड़ेगा क्योंकि साइन का स्क्वायर है। इसी तरह से कॉस थीटा, कॉस थीटा का definition adjacent side that is base, it is B C और हाइपोटेन्यूज इसका स्क्वायर है। तो लेफ्ट साइड आपको पकड़ना है, जो भी आइडेंटिटी है उसका लेफ्ट साइड लेना है, साइन कॉस या जो भी रेशो होगी उसका ट्राइंगल के अकॉर्डिंग रेशो बना लेना है साइड्स का, बना लिया। अब यहां पर नोटिस करें कि डिनोमिनेटर इनके सेम है, ठीक है, स्क्वायर मैंने अलग अलग कर दिया, तो डिनोमिनेटर नोटिस करें दोनों का एसी एसी है। यहां से आप एसी स्क्वायर एलसीएम ले लो, सर ले लिया, बिल्कुल सेम था। ऊपर क्या बन गया sir, A B square plus B C square. अब ये जो A B square plus B C square है, क्या मैं इसको ए सी स्क्वायर लिख सकता हूं? बिल्कुल लिख सकता हूं। वाई वाई क्योंकि यार पाइथागोरस थ्योरम लगाई ना मैंने इसमें, PGT every time you have to apply, ठीक है। तो A B square plus B C square, इसमें A B square plus B C square तो किसके इक्वल होता है, ए सी स्क्वायर। बस छोटा सा रीजन दे दे by PGT in this right triangle. तो ये दोनों कैंसिल हो गए तो कितना आ गया वन, हैंड्स प्रूफ। तो इसको करने में ज़्यादा नहीं लगते थे, फाइव टू सिक्स सेकेंड्स के अंदर आप ये सारी चीज़ें लिख सकते हो। तो एक आइडेंटिटी का प्रूफ देखो हमने ऐसे कर दिया। अब देखो सेकंड आइडेंटिटी का प्रूफ यहीं बता दूंगा, यहीं बता दूंगा। तो सेकंड जो आपकी आइडेंटिटी है वो मैंने आपको लिखवाई sec square theta minus tan square theta one होता है, ठीक है। इसकी लेफ्ट साइड को उठाइए और इसका जो बेसिक डेफिनेशन है दोनों रेशियोज का वो लगा दीजिए। मेरे बच्चे, मेरे बच्चे ये आपकी लेफ्ट साइड आ गई। बताइए सेक का डेफिनेशन, सर ये होता है हाइपोटेन्यूज अपॉन एडजेसेंट साइड, ठीक है, थीटा के एडजेसेंट अब आपका बीसी हो गया। टैन का डेफिनेशन सर परपेंडिकुलर यानी opposite side divide by base यानी एडजेसेंट साइड। तो इसमें एक चीज नोट करने वाली कि जब भी आप आइडेंटिटीज का प्रूफ कर रहे हैं ना और आप ट्राइंगल से साइड्स लिख लोगे, रेशो लिख लोगे, तो डिवाइड में हमेशा सेम साइड दिखेगी आपको, ये याद रखिए। जैसे यहाँ पर दोनों में ए सी ए सी दिखा, यहाँ पर आपको सेम दिख रहा है, देखो बी सी बी सी आता हो, ये आपका एलसीएम आता रहेगा। तो यहाँ पर बी सी स्क्वायर आपका एलसीएम आ जाएगा, तो ऊपर क्या बढ़ेगा, A C square minus A B square. अब ये जो A C square minus A B square है, ये पाइथागोरस थ्योरम से आपको इवेल्युएट कर लेना है इस ट्राइंगल के लिए। तो A C square minus A B square यानी आप हाइपोटेन्यूज के स्क्वायर में से परपेंडिकुलर का स्क्वायर माइनस कर रहे हो तो आपको क्या मिलेगा, बी सी का स्क्वायर। अरे भाई जो नीचे होता है वही मिलता है <laughs> हमेशा। तो यहाँ पर आपके पास आ जाएगा बी सी का स्क्वायर, दैट्स ऑल। ये दोनों कैंसिल हो गए वन।
और कम कर दी लेंथ मैंने इसकी, ठीक है। चलिए अब थर्ड वाली आइडेंटिटी क्या थी? थर्ड वाली identity cosec square theta minus cot square theta equal to one होता है, तो मैंने लेफ्ट साइड उठा ली, ठीक है, ये लेफ्ट साइड आ गई। बताइए कोसेक का डेफिनेशन, सर हाइपोटेन्यूज जो यहाँ पर इस ट्राइंगल के नाम ए सी है, डिवाइड बाय परपेंडिकुलर, और यहाँ पर इस ट्राइंगल में ए बी है, you can see this is a perpendicular, तो ए सी बाय ए बी, ठीक है, साइन का उल्टा होता है ये, इसका स्क्वायर। अब यहाँ पर ए बी ही आना है, <laughs> ऐसा सोचने की भी जरूरत नहीं है कि क्या लिखूं, ए बी ही आना है जो डिवाइड में। डेफिनेशन से सोचोगे वैसे भी सोच सकते हो। बताओ कॉट का डेफिनेशन क्या होता है? सर बेस अपॉन परपेंडिकुलर, तो देखो परपेंडिकुलर मैं नीचे लिख दिया, ऊपर आपका बेस बनेगा तो वो बी सी बनेगा, आधे समझ, उसका स्क्वायर है, दोनों का डिनोमिनेटर सेम है, तो ए बी स्क्वायर आपका एलसीएम आ गया, तो यहाँ हो गया A C square minus B C square. Now can you tell me A C square minus B C square? Yes, Pythagoras theorem लगाओ ना राइट ट्रायंगल में, तो ये बच्चे ए बी स्क्वायर ही बनता है जो डिवाइड में होता है, तो ये दोनों कैंसिल हो गए, तो आंसर इज वन। तो भाई एक मिनट के अंदर आप तीनों आइडेंटिटीज का प्रूफ कर सकते हो। एक मिनट क्यों यार, वो ज़्यादा बोल रहा हूँ मैं, थर्टी सेकेंड्स के अंदर एक आइडेंटिटी को प्रूफ करने में टेन सेकेंड्स लगते हैं, एक आइडेंटिटी को प्रूफ करने में टेन सेकेंड्स लगते हैं, तीनों आइडेंटिटीज को आप थर्टी सेकेंड्स में प्रूफ कर सकते हो। I hope it is clear. तो अभी तक की डिस्कशन में आपको ये समझ में आया है कि हमारे पास तीन फंडामेंटल trigonometric identities हैं, इनका प्रूफ कैसे किया जाता है वो बता दिया, और इनका क्या मतलब है, ठीक है, वो बता दिया, और किस एंगल के लिए ये वैलिड है। अब हम क्या करेंगे, अब मैं वो सारे फॉर्मूले लिखने वाला हूं जो आपको एक्सरसाइज 8.4 के लिए चाहिए, या फिर मैं ऐसा बोल सकता हूं कि क्लास टेंथ की ट्रिग्नोमेट्री पढ़ने के लिए, उनके क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए जितने फॉर्मूले आपको चाहिए वो मैं सारे लिखने वाला हूं, देखते जाओ। नंबर वन, फर्स्ट आपकी जो आइडेंटिटी है sine square theta plus cos square theta किसके इक्वल होता है बेटा? वन के इक्वल, पहला फॉर्मूला। सेकंड, यहां से चीजें बदल रही है, कैसे? यहां पर हम एक रेशो को उधर ट्रांसफर कर देंगे, देखो ट्रांसफर कर दिया, one minus cos square theta, formula एक है वहीं से मैं बना रहा हूँ, कॉस स्क्वायर को मैंने ट्रांसफर कर दिया। उसके बाद मेरे बच्चे ये जो वन माइनस कॉस स्क्वायर है ना, ये मेरे को ऐसा दिखाई दे रहा है A square minus B square, क्योंकि वन का स्क्वायर तो लिख सकता हूँ, तो मेरे को ये A square minus B square जैसा दिखाई दे रहा है, तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ A minus B A plus B, identity लगाकर। तो मेरे प्यारे बच्चे, तो ये मैं ऐसे लिख सकता हूँ one minus cos theta and one plus cos theta. कई बच्चे ये नहीं लिखते हैं, आप लिखो, प्रैक्टिस करो इस चीज़ की। क्यों? जब आप क्वेश्चंस करोगे ना, आपको वहां पर वन माइनस कॉस और वन प्लस कॉस दिख रहा होगा, फिर बच्चा सोचता है इसका मैं क्या बनाऊं। अरे पहले से ही आइडेंटिटीज में अगर आप इसको प्रैक्टिस कर लोगे तो आपको आइडिया मिल जाएगा ना, आपको याद रहेगा कि हाँ यार मैंने ऐसा किया था। तो देखो साइन स्क्वायर थीटा को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, इसी तरह से यहाँ पर मैंने कॉस स्क्वायर को ट्रांसफर किया, तो अगर मैं साइन स्क्वायर को ट्रांसफर करता तो मेरे पास कॉस स्क्वायर थीटा आ जाता one minus sine square theta. तो यहाँ पर वापस A square minus B square का आइडेंटिटी लगाइए, तो आपके पास बन जाएगा one minus sine theta into one plus sine theta. देखा, एक आइडेंटिटी से अभी तक मैं पाँच लिस्ट, पाँच फॉर्मूलों की लिस्ट बना चुका हूँ। नंबर सिक्स पे मेरे बच्चे, जैसे आप कहीं पर लिखते हो x square is equal to five, so what is x sir plus minus root five. तो यहाँ पर भी ऐसा हो जाएगा। कैसे, देखो सेकंड वाले पे देखो साइन स्क्वायर लिखा हुआ है इस, इसके इक्वल, तो अगर यहाँ से मैं स्क्वायर हटाऊँगा तो इसके ऊपर रूट आ जाएगा और प्लस माइनस आप बाहर लिख सकते हैं। तो you can write now sine theta plus minus root one minus cos square theta, और जो रूट के अंदर है one minus cos square theta, इसको वापस आप ऐसे लिख सकते हो जैसे ये लिखा हुआ। ठीक है, वो तो समझ में आ गया। अभी जो प्लस माइनस मैंने लिखा है ना, इसमें आप टेंथ क्लास में हो तो आपको प्लस वाला ही लेना है, माइनस वाला आपको लेना ही नहीं है, क्योंकि आपके सिलेबस में है जीरो टू नाइन्टी डिग्री के बीच के एंगल, तो उसके लिए साइन रेशो पॉजिटिव ही होती है, नेगेटिव भी होती है, बट आप क्लास इलेवंथ की ट्रिग्नोमेट्री में सीखोगे डिटेल में। फिलहाल प्लस माइनस का ऑप्शन आप बना के रखें, अगर कोई एंगल की बात करेगा तो आपने जीरो डिग्री और नाइन्टी के बीच में रहना है, तो आपने प्लस वाली क्वांटिटी ही उठानी होती है। चलिए आगे देखो, कॉस थीटा नंबर फोर्थ को देखो, नंबर फोर्थ को, तो यहाँ से कॉस थीटा की अगर वैल्यू डालूं तो स्क्वायर उधर चला जाएगा, तो आपके पास आ जाएगा plus minus under root one minus sine square theta. तो एक single identity sine square theta plus cos square theta equal to one, वहाँ से देखो मैंने कितनी लिस्ट बना दी। ये जो लिस्ट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब आप एक्सरसाइज करोगे 8.4 या और भी क्वेश्चंस ट्रिग्नोमेट्री के आप प्रैक्टिस करोगे तो जो चीज़ें उसके अंदर हो रही हैं क्वेश्चन के अंदर वो यही हो रही होती हैं, बस आपको इनकी ये जो राइट साइड है ना इन्हीं को सिंप्लीफाई करना होता है, तो ये बनती जाती है लेफ्ट साइड, सिंप्लीफाइड फॉर्म में आना होता है। तो यहीं से हमने देखो कितना कुछ सीख लिया, आते समझ। तो ये एक, एक आइडेंटिटी भी हो गया। अब ऐसा ही आप सेकंड आइडेंटिटी के लिए भी देख सकते हैं। तो सेकंड आइडेंटिटी जो मेरी थी उसका जो फॉर्मूला था फर्स्ट वाला वो है sec square theta minus tan square theta equal to one होता है। ठीक है, तो यहाँ पर हमें sec square theta minus tan square theta ही दिख रहा है A square minus B square जैसा, तो पहले ही हम इसको आइडेंटिटी लगा देंगे A plus B and A minus B. ठीक है, देखो sec square theta minus tan square theta को मैंने कैसे लिख लिया। तो जब आप क्वेश्चंस करोगे, क्वेश्चंस करोगे तो आपको इस तरह की कोई एक्सप्रेशन दिखेगी, तो आपने समझ आना यार मैं इसको ये वाला आइडेंटिटी लगाऊँगा और ये तो वन के इक्वल होता है, आते समझ, इसलिए ये करना बहुत जरूरी है। Number three, sec theta plus tan theta, जैसे कहीं पर लिखा ना x into y equal to one, can you tell me x sir one upon y, can you tell me y sir one upon x. तो ऐसा ही यहाँ पर हो रहा है। देखो ये दो फैक्टर आपस में मल्टीप्लाई में है, तो यहाँ पे अगर मैं प्लस वाले फैक्टर की वैल्यू निकालूँगा तो ये वाला फैक्टर कहाँ जाएगा, वन के डिवाइड में, ऐसे।
फिर आप इसको ऐसे अंडरस्टैंड करो कि सेक और टैन का जो सम होता है is a reciprocal of sec minus tan, यानी sec plus tan and sec minus tan is a reciprocal of each other. और ये बहुत काम का रिजल्ट है, ये आपको क्वेश्चन में दिखेगा, हंड्रेड परसेंट आपको मिलेगा ये, ठीक है। चलिए नंबर फोर्थ, नंबर फोर्थ पे सेक माइनस टेन को भी तो आप ऐसे लिख सकते हो, ठीक है, एक ही बात है, बस एक बार उधर माइनस वाला कर दिया, एक बार प्लस वाला कर दिया, लाइक दिस। ये तो हो गया स्टार्टिंग में मेरे को दिख रहा था A square minus B square. अब बाकी ट्रांसफर करके, रेशोज को ट्रांसफर करके कैसे, नंबर वन को देखो सेक्स स्क्वायर थीटा है ना, इसमें टेन स्क्वायर थीटा को ट्रांसफर कर दो दूसरी तरफ, कर दो ट्रांसफर, तो आपके पास आ जाएगा one plus tan square theta, ठीक है। एक ऐसा भी आपके पास रिजल्ट आ गया कि सेक्स स्क्वायर थीटा किसके इक्वल होता है sir, one plus tan square theta. फिर यहाँ से एक रिजल्ट आप और बना सकते हो, जैसे आपको बोला यार स्क्वायर को हटा दो, तो आप लिखोगे sir plus minus root one plus tan square theta. Plus लेना या माइनस लेना है वो थीटा पे डिपेंड करता है, क्योंकि आपके सिलेबस में जीरो टू नाइन्टी के बीच में ही घूम रहे हो तो आपको प्लस वाला ऑप्शन ही लेना है, ठीक है। अदरवाइज सेक नेगेटिव भी होता है, वो आप क्लास इलेवंथ में पढ़ोगे। इसी तरह से जैसे मैंने अभी टेन स्क्वायर ट्रांसफर किया था तो आप सेक्स स्क्वायर भी तो ट्रांसफर कर सकते हो। तो नंबर सेवन्थ पे आपके पास क्या आएगा कि टेन स्क्वायर थीटा की हम वैल्यू निकालेंगे, टेन स्क्वायर थीटा की, ठीक है। जैसे टेन स्क्वायर थीटा मैंने उधर ट्रांसफर कर दिया, प्लस का हो गया, और वन को मैं सेक की तरफ लेके जा रहा हूं, तो it is like this, okay. Tan square theta equal to what, sec square theta minus one. अब यहां पे मेरे को फिर से sec square theta minus one, यानी मेरे को फिर से आइडेंटिटी नजर आ रही है a square minus b square, क्या a square minus b square. तो फिर इसको मैं एक्सपेंशन फॉर्म में ऐसे लिख सकता हूं sir it is sec theta plus one and sec theta minus one. आधे समझ? तो ये एक्सप्रेशंस आपको क्वेश्चन में मिलेंगी, sec theta plus one, sec theta minus one. फिर सोचेंगे सर क्या करें, अरे कुछ नहीं करना, sec theta plus one sec theta minus one को आइडेंटिटी लगानी है, इसमें आ जाओगे, इसको फिर टेन स्क्वायर थीटा लिख लेना है। तो इसी में प्रैक्टिस आप कर लो, बार बार प्रैक्टिस करो इस चीज की। चलिए अब देखो नाइन्थ नंबर पर टैन थीटा की वैल्यू निकालना चाहता हूं, तो सेवंथ नंबर पर देखो रूट को उधर ले गया तो it is like this, that's all, sufficient है। <laughs> और भी बनाई जा सकती है बट अभी फिलहाल इतना रखो, ठीक है। तो टोटल मैंने ये नाइन नोट आपके लिए बना दिए हैं एक single identity sec square theta minus tan square theta से। इसी तरह से नाइन रिजल्ट बनाए जा सकते हैं थर्ड वाली आइडेंटिटी से। देखिए थर्ड वाली आइडेंटिटी हमारी थी cosec square theta minus cot square theta equal to one, right. अब इसी से रिजल्ट देखते जाओ। पहले a square minus b square कैसे लिखोगे, ए plus B and A minus B, ठीक है। उसके बाद एक फैक्टर को इवेल्युएट कर लो, मानो कोसेक प्लस कॉट को इवेल्युएट कर लेता हूँ, तो दूसरा वाला फैक्टर वन के डिवाइड में ले जाओ, कोसेक माइनस कॉट। फिर आप फिफ्थ नंबर पर ऐसे लिख सकते हो कि सर अगर कोसेक माइनस कॉट को इधर रखा होता तो ये उधर चला जाएगा, ठीक है, प्लस वाला। तो याद क्या रखना है, कोसेक एंड कॉट इनका जो सम है, कोसेक माइनस कॉट इनका जो डिफरेंस है, कोसेक कॉट का सम और डिफरेंस एक दूसरे के रेसिप्रोकल होते हैं। Sec plus cot equal to one by cosec minus cot and vice versa, ठीक है। फोर्थ फिफ्थ में आप ये सीख रहे हो। इसके बाद नंबर सिक्स में ट्रांसफर, कॉट स्क्वायर थीटा को उधर ले जाओ, okay, cosec square theta equal to one plus cot square, sorry cot square theta, ठीक है, it is cot, cot square theta को ट्रांसफर कर दिया। इसके बाद कोसेक थीटा, इसको A square minus B square <laughs> मत लिख देना, बीच में प्लस है, ठीक है, इसको आइडेंटिटी लगती है, माइनस वाले को A square minus B square वाली आइडेंटिटी लगती है, ठीक है, वो लगा सकते हो आप। फिर इसका स्क्वायर उधर ले गया, रूट बना दिया। देन सेवंथ हो गए, एट्थ नंबर पर देखो, एट्थ नंबर पर जैसे अभी मैंने कॉट स्क्वायर ट्रांसफर कर दिया, अब आप कोसेक स्क्वायर ट्रांसफर करो तो आपके पास वैल्यू मिलेगी कॉट स्क्वायर की, तो कॉट स्क्वायर थीटा इधर वन उधर, तो ऐसे लिखा जाएगा ये cosec square theta minus one. अब मेरे को दिखा A square minus B square, ठीक है, A square minus B square दिखा, तो मैं फिर पहले इसको आइडेंटिटी लगा लेता हूँ, कौन सी sir, it is cosec theta plus one and it is cosec theta minus one, ठीक है। वन टू थ्री, थ्री मिस कर दिया मैंने, three four five six seven eight, अब ये नाइन्थ नंबर पर। Now what is cot theta, seventh number को देखो, सेवन्थ नंबर इसका रूट वहां ले जाओ, plus minus cosec square theta minus one, that's all. <laughs> Nine note इसके बना दिए। ये जो नाइन नोट मैंने लिखे हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चंस के अंदर यही चीज़ें हो रही होंगी जो आपको राइट साइड में यहाँ पर चीज़ें दिख रही हैं, बस इन्हीं राइट साइड वाली चीज़ों को आपको सिंप्लीफाई करके आपके रिजल्ट पे आना होता है, ठीक है। नाइन इसके हो गए, नाइन इसके हो गए, एटीन, सेवन इसके हो गए, ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव रिजल्ट। अब देखो नेक्स्ट ट्वेंटी फाइव के बाद जो हमने फर्स्ट लेक्चर में सीखा था वो भी आपको अभी एट पॉइंट फोर में काम आएगा। क्या क्या सीखा सर? आपने ये सीखा कि जो साइन थीटा है उसको आप लिखते हो वन बाय कोसेक थीटा, एक दूसरे के रेसिप्रोकल होते हैं, ये भी यहाँ पे काम आने वाले। फिर आपने सीखा यार कोसेक थीटा को हम लिखते हैं वन बाय साइन थीटा, ठीक है, स्टार्टिंग में बता रखा है। फिर आपने देखा साइन कॉस एक दूसरे के रेसिप्रोकल है, तो कभी भी मेरे को इनका प्रोडक्ट मिलेगा साइन और कोसेक, साइन और कोसेक प्रोडक्ट मिलेगा, तो मैं इसको डायरेक्ट वन लिख सकता हूँ, दैट यू कैन राइट. ये दोनों एक दूसरे के रेसिप्रोकल होते हैं। तो तीन ये हो गए, तीन आप और लिखो टैन के लिए, तीन और लिखो आप दूसरे कॉस के लिए। तो यहाँ पर देखें one two three fourth, fourth number पर मैं कॉस के लिए लिखता हूँ। कॉस थीटा किसका रेसिप्रोकल होता है सर? सेक, तो इसको ऐसे लिख सकते हैं। फिर सेक थीटा को कैसे लिख सकते हैं? सेक थीटा को लिख सकते हैं वन बाय कॉस थीटा, ठीक है। और इनका जो प्रोडक्ट है ये फिफ्थ नंबर पर रखो, इनका जो प्रोडक्ट है किसका, कॉस थीटा और सेक थीटा का, इक्वल टू वन, ये हो गई। अब और लिखो टैन के लिए, लिखो टैन के लिए कितने लिखे थे, सिक्स, सेवन्थ नंबर। तो सेवन्थ नंबर पर आपका आ गया टैन थीटा, जिसको आप लिख सकते हो one by cot theta. Eighth number पर you can write sir cot theta equal to one by tan theta. फिर नाइन्थ नंबर पर you can write sir tan theta cot theta का जो प्रोडक्ट है is equal to one, that's all. आते समझ? तो ये तो वैसे ऑलरेडी हम सीख चुके हैं फर्स्ट लेक्चर में, फिर भी आप ये लिखेंगे और ये काम आएगा, हंड्रेड परसेंट ये आपको काम आएगा। उसके बाद दो बेसिक वो भी हमने सीखा था फर्स्ट लेक्चर में, ठीक है। फर्स्ट लेक्चर में सीखा था क्या? फर्स्ट लेक्चर में हमने सीखा कि जो टैन थीटा होता है वो साइन और कॉस की डिवीजन होती है। तो टैन थीटा को we can write sine theta divide by cos theta, and cot theta is a reciprocal of tan, तो that you can write cos by sine, that's all. तो जितने फॉर्मूले मैं आपको लिखवा चुका हूं अभी तक, ये सारे फॉर्मूले आपको 8.4 में अप्लाई करने हैं। 8.4 हो सकता है उसमें एक्चुअली लिमिटेड क्वेश्चन है, उसमें कम यूज हो, लेकिन जब आप एक्स्ट्रा क्वेश्चंस करोगे तो इसके अलावा कोई भी आपको फॉर्मूला नहीं यूज में आएगा, चाहे आप किसी भी बुक से पढ़ रहे हो, कोई भी रिफ्रेशर उठा लो एनसीईआरटी के अलावा, यही वाले फॉर्मूले आपको दिखते रहेंगे, ठीक है बेटा। तो ये था बच्चे फंडामेंटल आइडेंटिटीज पे डिस्कशन। तो टोटल मैंने आइडेंटिटीज कितनी बता दी, ये हो गए नाइन एंड टू, इलेवन फॉर्मूले, ठीक है। इलेवन और nine, twenty, twenty nine, twenty nine and seven, twenty nine and seven, thirty six, that's all. Thirty six फॉर्मूले आपको अच्छे से प्रैक्टिस करने हैं। ये जो थर्टी सिक्स फॉर्मूले हैं इनको अपनी नोटबुक पे नोट करो, इनकी बार बार प्रैक्टिस करो। जब ये थर्टी सिक्स फॉर्मूले आपको अच्छे से क्लियर होएंगे तो आप यार ट्रिग्नोमेट्री किसी भी बुक से करो, टेंथ लेवल की किसी भी बुक से करो, चाहे एनसीईआरटी से करो, चाहे किसी और बुक से करो, आराम से क्वेश्चन सॉल्व होते जाएंगे। बस इनकी नॉलेज होनी चाहिए जो मैंने आज आपको पढ़ाया। आते समझ? अभी के लिए इतने ही बच्चे, थैंक यू, बाय बाय।